हेलो फ्रेंड्स दिस रोहित दांगोडी यूर होस्ट एंड दोस्त अगर आपने इंग्लिस बोलना भी ज़स्टी स्टार्ट किया है तो आपके लिए इंग्लिस में कुछ छोटे-छोटे सेंटेंसेस काफी यूसपुल रहेंगे और इस वीडियो में मैंने कुछ बेसिक अब बात बिगड़ चुकी है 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 अब बात बिगड़ चु trustworthy. No one is trustworthy. next, किसी पर भरोसा मत करो. किसी पर भरोसा मत करो. don't trust anyone. don't trust anyone. तुम कुछ नहीं जानते. तुम कुछ नहीं जानते. You know nothing. या फिर आप यू भी कह सकते हैं, you don't know anything. You don't know anything. अपने काम से काम रखो. अपने काम से काम रखो. इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन Mind your own business Next सब मतलबी है All are selfish या आप यूँ भी कह सकते All are mean Next मुसिबत में कोई साथ नहीं देता है No one accompanies in trouble No one accompanies in trouble Next मैं तुम्हें यही समझाना चाहता था This is what I wanted to make you understand Next तुमने सब कुछ गड़बड कर दिया You mad hodgepodge Next समय बरबाद मत करो Don't waste time Don't waste time Next समय का पूरा फाइदा उठाओ Make the best use of time Next मुम्बत्ती बुझादो Blow out the candle Next मुम्बत्ती जलादो Light the candle Light the candle बच्चे को सीधा कर दो अगर बच्चा तिर्षा हो जाता है तो हम उसे कहते की बच्चे को सीधा कर दो तो इसके लिए हम use करेंगे Turn the chest up of baby Next बच्चा रो रहा है Baby is crying Baby is crying बड़डाना बंद करो So Stop murmuring Stop murmuring या आप यूँ भी कह सकते हैं Stop babbling Next Next अपने हक के लिए लड़ना सीखो Learn how to fight for your right Learn how to fight for your right Next कभी ऐसा मत सोचो Never think so Next तुम धके हुए दिख रहे हो You are looking tired Next Next क्या तुम थोड़ा आराम करना चाहते हो Do you want to take some rest? Do you want to take some rest? Next मेरे लिए बिस्तर लगा दो Make bed for me Next बिस्तर पर चादर बिचा दो Spread the bed sheet Spread the bed sheet on bed Spread the bed sheet on the bed Next क्या तुम्हे यह याद था? क्या यह तुम्हे याद था? Had you remembered it? Had you remembered it? Next मुझे लगा तुम भूल गए हो मुझे लगा तुम भूल गए हो I felt you might have forgotten Next क्या तुम्हारा दिमाग ठीकाने नहीं है? क्या तुम्हारा दिमाग ठीकाने नहीं है? Are you out of your mind? Are you out of your mind? Next यह मेरा पहली बार है अगर आप कोई भी काम पहली बार करते हो ता आप कहते हैं कि यह मेरा पहली बार है So इसके English translation होगा It's my first time It's my first time Next मेरा mood खराब मत करो मेरा mood खराब मत करो Don't spoil my mood Don't spoil my mood Next तुम मेरी जासूसी कर रहे थे तुम मेरी जासूसी कर रहे थे You were spying on me Next करपया थोड़ी देर और रुख जाओ So इसका English translation होगा Please stay a little more Next मुझे जरूरी काम है So इसका translation होगा I have an urgent work I have an urgent work Next तुम बड़े बातोनी हो You are very tall के ट्यूँ You are very tall के ट्यूँ बातोनी मतलब जो ज़्यादा बाते करता है तो उसे English में tall के ट्यूँ कहता है Next तुम कम बोलने वाले हो अब जिससे ज़्यादा बोलने वाला हो रहता है विससे एक कम बोलने वाला भी रहता है तो कम बोलने वाले को कहता है तुम कम बोलने वाले हो तुम कम बोलने वाले हो You are taciturn Next ख्याल तो बुरा नहीं है Not a bad idea Next मैं बात को आगे नहीं बढ़ाना चाहता हूं I don't want to elongate the matter Next इसके बारे में बाद में सोचना Think about it later Next बातचीत करते रहना Keep talking Keep talking या फिर आप यह भी कह सकते Keep in touch Next मुझे भूलना मत Don't forget me Next यह सर्ट कितने की है यह सर्ट कितने की है How much is this सर्ट How much is this सर्ट Next यह आपके लिए free है यह आपके लिए free है It is free for you It is free for you Next क्या मधुमक्खी ने तुम्हें काटा क्या मधुमक्खी ने तुम्हें काटा इसका English translation Did honey be bite you Did honey bite you Next तुम्हारा गाल सूजा हुआ है तुम्हारा गाल सूजा हुआ है Your cheek is swelling Your cheek is swelling Next यह खुराक ले लो Take this dose Next तुम्हारा महसुस करोगे तुम्हारा महसुस करोगे You will feel better You will feel better Next यह तो होना ही था यह तो होना ही था It was bound to happen Next होनी को कोन टाल सकता है होनी को कोन टाल सकता है इसके लिक Adam है जो है Water under the bridge Water under the bridge next यह तुमारी किस्मत में था यह तुमारी किस्मत में था अधितर किसी साथ कोई घटना घटती है तो हम कहते हैं कि भाई यह तो तेरे किस्मत में था so इसका English Translation it was in your luck it was in your luck next दुखी मत हो दुखी मत हो don't be upset don't be upset next तुम मुझे कभी भी मिल सकते हो तुम मुझे कभी भी मिल सकते हो you can call me at any time you can call me at any time या फिर you you can meet me at any time next मैं तुमारी सेवा में हाजिर हो जाऊंगा मैं तुमारी सेवा में हाजिर हो जाऊंगा I will be at your service I will be at your service next चिंता की कोई जरुवत नहीं है there is nothing to worry there is nothing to worry next सब कुछ ठीक होगा everything will be all right everything will be all right next मेरी सलहा मान लो take my advice next उस लड़की का पिछा मत करो don't follow that girl next injection लगवा लो so अगर बहुत सारे बार हम डाक्टर पर जाते हैं और हमारे जो रिलेटिव रहते हैं उनको इंजेक्शन से डर लगता है तो उनने के तक भी इंजेक्शन लगवा लो so इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन होगा get injection get injection next आराम से next आराम से take it easy take it easy यह दुखेगा नहीं यह दुखेगा नहीं it won't hurt it won't hurt यह तुमारे दर्द को कम कर देगा यह तुमारे दर्द को कम कर देगा it will lessen your pain it will lessen your pain next तुम किसी से नहीं डरते हो you are not afraid of anyone next इसे अपने हातों से दबाओ press it with your hands next तुमारे मुबाईल में समय क्या हुआ है तुमारे मुबाईल में समय क्या हुआ है what is the time by your mobile next मैंने उसे बिक्षा दी मैंने उसे बिक्षा दी I gave him only 5 रूपीज next करपया मेरे साथ चलो please come along with me please come along with me next तुमने मेरे दिल की बात कह दी तुमने मेरे दिल की बात कह दी you spoke my heart you spoke my heart next अपना मुबाईल मुझे थोड़ी देर के लिए दे दो give me your mobile for a while next अब मैं पूरी तर ठीक हूँ now I am quite well next बच्चो की तर बरताओ मत करो don't behave like a child next अपने दिल की सुनो listen to your heart listen to your heart next किसी की बातों में मत आओ don't get into anyone talks don't get into anyone talks next जो भी तुमारा मन करे वह करो जो भी तुमारा मन करे वह करो do whatever you feel to do whatever you feel to next मुझे अकेला छोड़ दो next मुझे अकेला छोड़ दो leave me alone next मेरा दिमाग मत खाओ English translation don't nag me don't nag me so आज के लिए बस इतना ही काफी है so we will meet in next video अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर किजे ताकि वो भी in basics sentence का इस्तमाल कर अपनी English को improve करे और अपनी day to day life में इसका use करे so we will meet in next video टेक केर तो ये लियर सह्तेयो करे वीडियोँ ये स्टमाई Sun के मेत्यास के लिए ड़को गरणिवादा ये स्तमाईя झाल झाल